तो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं irctc e wallet money को अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, irctc e wallet में पैसे कैसे ऐड कर सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को IRCTC rail connect app open करना है। ओपन करने के बाद user ID, password, captcha fill करने के बाद यहाँ पे लॉगिन करना है। तो मैं फटाफट लॉगिन कर लेते हैं। मैंने यूजर आईडी, पासवर्ड और कैप्चर फिल कर लिया हूँ। इसके बाद सिंपल लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको 4 डिजिट का पिन सेट करना होगा। तो मैं 2468 2468 टाइप करने के बाद सबमिट पे क्लिक करते हैं, ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा IRCTC ID जो है लॉगिन हो चुका है। हमें यहाँ पे IRCTC e wallet money को अपने बैंक अकाउंट पे ट्रांसफ़र करना है। तो इस ट्रांसफ़र करने से पहले आपको ये जानना जरूरी है IRCTC e wallet में पैसे को ऐड कैसे करेंगे। सिंपल my account पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है IRCTC e wallet, simple इस पर क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो मेथड आता है, आधार कार्ड नंबर या फिर पैन कार्ड नंबर से IRCTC e wallet KYC करना पड़ेगा। सबसे दो मेथड से यहाँ पे IRCTC e wallet account को एक्टिवेट कर सकते हैं, आधार नंबर से या फिर पैन कार्ड नंबर से। Simple Aadhaar card number, first number में आपको जो आधार कार्ड में नाम है वो डालना है, सेकेंड नंबर में आधार कार्ड नंबर डालना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेंड OTP पे क्लिक करना है। जो आधार कार्ड में आपको फ़ोन नंबर होंगे उस OTP पे, उस फ़ोन पे एक OTP जाएंगे, OTP submit करना है। इसके बाद सबमिट करना है। जैसे ही सबमिट करेंगे तो आप लोग IRCTC e wallet activate हो जाएंगे। जब आपका IRCTC e wallet activate हो जाएंगे तो इसके बाद ईजिली तरीके से आप लोग IRCTC e wallet में पेमेंट ऐड कर सकते हैं। जब पेमेंट ऐड कर लेंगे तो यहाँ 100 रुपये से लेकर 10,000 तक पेमेंट ऐड कर सकते हैं। और इसके अलावा IRCTC e wallet से पेमेंट कट करके टिकट बुक कर सकते हैं। लेकिन काफ़ी लोग को क्या है, IRCTC e wallet में पेमेंट तो ऐड कर लिया है लेकिन टिकट बुक भी कर लेते हैं। इसके बाद कई रीजन के कारण वो टिकट उसे कैंसिल करना पड़ता है। तो कैंसिल होने के बाद वो पेमेंट जो है हमारा IRCTC e wallet में रिफंड आ जाता है। तो उस वॉलेट में जो पैसे है उसे हमें बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना होता है। लेकिन यहाँ पे काफ़ी लोग परेशान हो जाता है। तो बता दूं मैं आप लोगों को, IRCTC e wallet में जो पेमेंट है आप लोगों को टिकट बुक करके ही ख़त्म करना होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई ऐसा ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो IRCTC e wallet को पैसे को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद है लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। दोस्तों मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।